सागर किनारा इस सागर को देखिए कितना विस्तृत है ना किनारे की रेद भी कितनी मुलायम है हम यहां बहुत खेल सकते हैं इस किनारे पर जहां तक सागर की लहरे आती है वहां की रेद बहुत ही मुलायम हो जाती है वास्तों में ये बहुत ही खुबसूरत सागर किनारा है इस किनारे पर कई तरह के प्राणी रहते हैं पर आपकी आहट से ही वे जट से छिप जाते हैं सागर की लहरों से ये जो लकडियां बहकर आई हैं उनके नीचे बहुत सारे छोटे छोटे सीब हैं यहां के कुछ प्राणी सडे हुए अवशेशों पर अपना गुजारा कर लेते हैं और किनारा साफ रहता है पर रेत में चलते हुए यहां के केकडों का ध्यान रखिए नहीं-नहीं यह जहरिले तो नहीं है पर अपने तेज डंखों से वो बहुत जोरों से काटते हैं रेत में दिखने वाले छोटे छेदों से वे कई बार सांस लेने के लिए सतह पराते हैं पर उन में से कई प्राणियों को किनारे के पंची चट कर जाते हैं क्या आपको पता है कि ये जो सीप आप देख रहे हैं उसमें मासल प्राणी रहते हैं इस समय वे आपको नहीं दिखाए देंगे क्योंकि वे मर चुके हैं ये सीप कई आकार और प्रकार के होते हैं कुछ शंकु आकार के तो कुछ दो भागों में बटे हुए वहां के नारे की वनस्पती देखिए जिनके पत्तों पर गौंगे चड़ रहे हैं यहां के वनस्पती जीवन ने भी अपने आपको नमकीन वातावरण से अनुकूलित कर लिया है धूप में वे घौंगे पत्तों को चिपके रहते हैं बगीचे के घौंगों की तरह उन्हें तेज धूप से सूखने का डर नहीं है वहां कुछ समूद्री पक्षी उड़ रहे हैं शायद मच्णियों की खोज में हैं अरे वहां देखिए जेली फिश नहीं नहीं उससे हाथ मत लगाए उनके तन्तू जहरिले होते हैं उनसे आपकी तवचा को पीड़ा हो सकती है कितनी थंडी हवा चल रही है ना पर इस समय वो जरा धीमी गती से बह रही है इस जगा से मुझे सागर का निरिक्षन करना बहुत अच्छा लग रहा है यहां किनारे पर नारियल के पेड़ भी है सागर किनारे से सूर्योदय या सूर्यास देखना बहुत ही मनोरंजक होता है और रोमानचक भी होता है पर ये दोनों आप एक ही किनारे से नहीं देख सकते